जब इनों पीछे लिया रहे मुद्वर तो इसका इनका रिपकेच एगनम से स्टेच और अग्जिस से इनके लिवर पे इनके हाट पे इनके ब्लैडर पे और लंग्स के उपर बहुत ज्यादा जैन दोस्तों जैमागल शौकातर कपेलोनी वर्सस बाड़ी बिल्डिंग चैनल बीवर में कुछ खराब्यारी रहो और आइस्ता जब्रे दैमेज gonna सकता लुए कभी पी घड़बड़ी हो इंप तो आप बुछ जो जरूरी बाते हैं जिसे आप उसका असानी से बता कर सकते हैं जीसे के उसका फ Orient सिंटम है क्लिया अना खाना नेखाय जाना और मोशन सोना सुस्ति आना कुछ दूर चलते की ठकावट हो जना इसे कई सारे युवा बुड़े हैं जिनकों मैं पैशानता हूं जो थोड़ा बहुत चलने के बाद में ठक्के बढ़ जाते हैं इसका कारण मेन उनका मुख्य उनकी उमर पूरी होने से पहले उनका लिवर्ट जवाब दे रहा है थक जारा जल्दी इंसान को जल्दी ठका देरा आज कि अगर आप टीनेज में देखे सभी तो नहीं लेकिन कई सारे ऐसे लोग है जो कि गलत रास्ते पर जारे गलत रास्ते आने गंदे रास्तों पर नहीं उनका 25-75 साल दीज साल एक नार्मल इंसान का लिवर तीस साल लेकिन अज़िधे सारे ऐसे युवह बहुत ही आवश्यक हो गया है दस कदम भी ने चल सकते हो लोग तो ऐसे कई सारे मेरी माताइं भाएले भी है जो के उनके बेली लाइफसेल से जो खाना खाते हो लोग पहली बात अपने कुछ घर में खाना मन रहा होई खाना अपने को बरोबन ने मेरा फटलाइजर का खाना और गंदे की बाहर की अपने जिसम में डाल लगे लगे खराब कर ले उसको तो ऐसे कुछ ड्रिंक्स है जिसके बारे में आज मैं आपको बताऊंगा जिससे आपका लिवर तंदुरुस रहें और इस थोड़े अभ्यास से जिसको बताने से आपका लिवर के अंदर फिर वा ताकते और इंसान अगर कोई लिवर को अपने मजबूत रख लिए तो उसका जिसम पूरा फिट रहता लिवर बहुत ही महत्वपण अपना आरगन है तो यह शुरू करते हैं आज का वीडियो लिवर को डिटॉक्सिफाय करने के लिए दोस्तों पहले तो व्यायम ज़रूर कि उसके बाद उसका कान फान जिसके अंदर मेरी मैं आप को पर सनलीं सजेश्च करूंगा इअर्फ जो कि भस रिका समतोला मुक्य से करने का रख आपकर बश्यक्सिक है इसे आप थोड़ा आपका रिपकेज थोड़ा सा फाइलिंगा जिससे आपकी लिवर की केपैसिटी बढ़ेंगी जो शुक्ड़ावा लिवर है उसको फैलने में याने जो नार्मल साइज उसको आने में बहुत ही ज्यादा उप्योगी है इस अब्रेश के पास दोस्तों अप जब इन्हों स्वास खींच रहें अंदर एक मिट पीछे लिया के बढ़कर हो जब इन्हों पीछे लिया रहें मुदगर तो इसका इनका रिपकेज इनके स्टेच और अग्जिस से इनके लिवर पे इनके हाट पे इनके ब्लैडर पे और लंग्स के उपर बहुत ज्यादा प्री मुमेंट इनके लंग इनके आर्गन्स को फ्री मुमेंट मिलता है और कैपासिटी बढ़ती याने जो सिगडवे अंग है उससे इस अभ्यास से वह आप इससे प्राण नार्मल शेप में आना चलो जेंगे लुआ कि अब दोस्तों या अभ्यास आपको करने करना और आपकी लाइफटाल में भी थोड़े बहुत चेंजिस करना मैं देख रहा हूंगी कई सारे टीनेजर्स और टीजर्स डिप्रेशन में जा रहें डिप्रेशन में जाके वो लोग नीन के गोलियां खाना पता नहीं नीन के ने मिलता है अगर इतने आप लोगो खुटकुशी करने का शौक है तो जाकि आप फौज में भरती हो जा सकते हैं अगर जाने से पहले पुस्देश के लिए अच्छा सकते किसी के लिए पागलं हूंगा किसी के लिए पीचे पढ़कर अपने जिंदेगी से खेलना ये जलत पान हो रहा चोटी-चोटी यह में मदीरा पान करना चलो करते यह भी एक लिवर खराब बने का कारण है लेकिन आज जो मुख्य कारण है जो अच्छे लोगे उनका भी लिवर खराब होने का कारण बाहर का अईली फुड स्पेशली जो रिस्टोरेंट्स में मिलता यह जो आपको हैंबर्गर रहता पीज़ा रहता डबल चीज जाके आप हमेशा देखने सकते कि बाहर आपको क्या-क्या मिल रहा वो लोग क्या-क्या दाल रहे जिससे आपकी बॉड़ी एकदम खराब होते ज और उसके अंदर थोड़ा सा जिल पनु लुका अपता मिलों की दंडी कितनी रहना बिलोए आप जितनेव लिए तक आपके उगली के हेसाब से इतनी जाव Mmu उसके अंदर थोड़ा सा निम्मू के इन दर थोड़ा सा ला नमक इन सबी चीजों को अच्छे से ग्रेंड करके च्छान कर इसका आप सेवन कर सकती है तो इसको आप डिरेक भी यूज़ कर सकते हैं जिनको परिशनेरी उसको फिल्टर करके भी पी सकते हैं आगे बढ़ते हैं अगले जुस्कियों दोस्तों यह अगला अपना ड्रिंक जो के बहुत ही आसा ने इसके अंदर आपको जादा पानी को 700 करके रात भर उसको भीगले छोड़ेने देना है वह पानी को पानी को चानना है मुनक्का या किश्मिष आपको बाजू लगाना है विद्ध उसके बाद उसको आइसाइसा उसका शेवन करते रहे आप दिन भर में आपको एक एनर्जी फिलोंग आपको ठकान सकते या किसी भी प्रकर से उसका सेवन कर सकते हैं प्रेकना नहीं है आए बढ़ते हैं तीसरे जूसकी और तीसरे डिंग में दोस्तों आपको लेना है अब आपको कभी भी हीमोगलोबिंग की परेशनी उठाने का आपको सवाल नें पैदाओंगा आएए बढ़ते चौते जूस के और अपना चौता ट्रिंग भी दोस्तों बहुत ही आसा ने जिसके अंदर आपको ज्यादा कंणन या आपको लेना है एक लेटर पानी एक लेटर इसको करने है आपको आदा यानी एक लिटर पानी को अदा लिटर करने हैं उसके बाद में तौने से पुली न निकाल देके उसके अंदर दालना है कम से कम 2-3 संत्रे का जूस लेकिन जो आपको दिन बर एनेर्जी बने रहीival, आये बढ़ता है, अपने पांचरे कि अपना अगला डिंक है दोस्तों आमला सेंदा रमाक गाजर और धनिय का इन चारों को अच्छे से ग्रैंड कीजिए उसके इंदर पानी दाले पूसे के तो थोड़ा गरम पानी दाल के इसको अच्छे से इसका जूस निकान लेके बद अगर आप इसका सेवन करते हैं तो आ आपको अच्छी लेगी तो अपने प्रेजरों के साथ इसे शेर जरूर कीजिए बहुत जल्दी मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए जय हिन्द जय महाप्रालिए